हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर आज आपके लिए एक और वीडियो लेकर आया हूँ। तो दोस्तों कल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, मुझे लगता है कि आपने वो वीडियो पूरी नहीं देखी है। तो दोस्तों पहले आप उस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, उसमें आपके जितने भी आ, आपके कन्फ्यूज़न आपको क्रिएट हो रहे हैं, जितने भी क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहे हैं, उन सभी का मैंने कल वहाँ पर आंसर किया है। चाहे वो लास्ट डेट क्या है, रिज़ल्ट कब आएगा, चलान सेम नंबर हो रहे हैं उनके, जो आपके चलान निकल रहे हैं उनके, उनमें अगर सेम नंबर आ जाए तो क्या करें, ठीक है। तो मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है, आप उस वीडियो को देख लेना, ठीक है। और उस वीडियो को बनाने के मैंने उस वीडियो में पहले ही बोला था कि आप वीडियो को पूरा देख लेना, पूरा देख लेना, पूरी इन्फो आपको मैंने उस वीडियो में बताई हुई है। बट आप वीडियो को पूरा नहीं देखते हो, फिर आप जल्दी से फटाफट से कमेंट करने लग जाते हो। मैंने आपको पहले ही बोला था कि वीडियो को पूरा देख लेना, पूरी इन्फो मैंने इस वीडियो में बताई हुई है। तो आज मैं यहाँ पर आपको फिर से कुछ कमेंट बताता हूँ जिन्होंने आज किए हैं कमेंट। वो पता नहीं उन्होंने वो वीडियो देखी भी या नहीं, मैंने पहले बोला था कि वीडियो देख लेना। तो देखते हैं, ये आया है, सर चलान का ऑप्शन नहीं आ रहा है। मैंने आपको उस वीडियो में बताया था कि चलान का ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा है, क्या उसमें प्रॉब्लम है, पूरी इन्फॉर्मेशन कल वाली वीडियो में बताई है। फिर से बता देता हूँ, चलान का ऑप्शन नहीं आ रहा है, आपने बैच नहीं लिखा है, कौन सा बैच है, 2015 है, 16 है। तो पहले आपको मैंने बोला है उस वीडियो में कि पहले आपको ज़रूरी है कि आप अपना एग्ज़ामिनेशन फॉर्म तो फिल करो, ठीक है। और चलान का ऑप्शन नहीं आ रहा तो आपके लिए एक यहाँ पर मैं बात बता दूँ कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है। तो आपको पहले सब जितने सबके पास आपको आजकल जो है स्मार्टफोन होते हैं, तो अपने स्मार्टफोन में क्रोम का ऑप्शन होगा, C H R O M E, Chrome का ऑप्शन होगा दोस्तों। सबसे पहले अपना क्रोम में जाना है, राइट साइड ऊपर कॉर्नर में, टॉप कॉर्नर में राइट साइड में थ्री डॉट्स दिखेंगे, उसके ऊपर क्लिक करो। वहाँ पर आपको न्यू टैब और न्यू टैब से नीचे वाला ऑप्शन है न्यू इनकोग्निटो टैब जो है, इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक करो, आ, हाँ, और यहाँ पर अगर जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पर आ जाएगा you have gone incognito, ठीक है। तो आप इस टैब में अभी आ चुके हो। अब यहाँ पर अपनी आईडी आपने ओपन करनी है। आप आपकी आईडी ना तो लॉग आउट हो गई खुद ना आ, मतलब खुद आप बोल रहे थे कि हमारी आईडी जो है हम लॉगिन कर रहे हैं अपने आप ही बंद हो जा रही है, तो अब बंद नहीं होगी, आप इस टैब में आकर खोलना, ठीक है। क्रोम में ये खुलेगा, आपको बता दिया कैसे खोलना है। तो अगर आप इसमें भरोगे तो आपका फॉर्म फिल हो जाएगा आराम से, कोई परेशानी आपको नहीं आएगी, ठीक है।
तो पहले कोशिश करना कि आप इस टैब में अपना एग्ज़ामिनेशन फॉर्म फिल करो और इसी में ही अपना चालान जनरेट करो, ठीक है। तो एग्ज़ामिनेशन फॉर्म सबसे पहले आपकी प्रायोरिटी हो प्रायोरिटी होनी चाहिए कि आप अपना एग्ज़ामिनेशन फॉर्म जो है फिल करो, ठीक है। और बैंक वाला काम जो है वो आप बाद में करवा सकते हो। सबसे पहले आपको अपना एग्ज़ामिनेशन फॉर्म फिल करना है। जैसे सबसे पहले आप अपनी आईडी में लॉगिन करोगे, उसके बाद एग्ज़ामिनेशन ऑप्शन होता है शायद वहाँ पर, और वहाँ पर जाकर आपको उसके बाद कॉलेज सेलेक्ट करना है। कॉलेज के बाद आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, किन के आपने रिपेयर भरनी है, उसको उनको सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू, उसके बाद अपना अपना जो है चलान का प्रिंट जो अपने फ़ोन में ही रख लेना है, ठीक है। जब सिचुएशन थोड़ी ठीक होगी तो आप बैंक में जा सकते हो, चलान आपका जनरेट हो जाएगा, ठीक है। वो पता नहीं वहाँ पे लिखा होता है चलान के ऊपर ट्वेंटी फोर्टी एट आवर्स या सेवेंटी टू आवर्स ऐसा कुछ लिखा होता है, उसके बाद आपका चलान जो है बैंक में हो जाएगा, ठीक है। और इस तरह से आपको अपना चलान जनरेट करना है। और सेम नंबर वाला है तो आपको मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया हुआ है, अगर सेम नंबर आ जाए तो कैसे उसको और ठीक करना है, ठीक है। और नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर है भाई H P U B C A first semester 2019-20 का रिज़ल्ट कब तक आ सकता है। मैंने कल की कल वाली वीडियो में बताया था, अप्रैल में आ जाएगा, पहले वीडियो देख लिया करो पूरी, ठीक है। आप पहले वीडियो नहीं देख सकते हो, पहले आप वीडियो देखा करो ना पूरी, फिर उसके बाद फिर भी पता ना चले तो फिर आप कमेंट कर सकते हो। बट आप बिना वीडियो देखे ही, मैंने आपको पहले बोला था कि वीडियो को पूरा देखना, उसमें आपको पूरी इन्फॉर्मेशन बताई हुई है, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता मेरे पास कि आप सभी को कमेंट करूं, कमेंट का रिप्लाई करूं, फिर मैं आपको रिप्लाई करता हूं, फिर भी मैं आपको रिप्लाई करता हूं कि आपको शायद पता ना ना चल रहा हो तो मैं रिप्लाई कर देता हूं, फिर भी रिप्लाई कर देता हूं मैं। तो दोस्तों आप पहले वीडियो को पूरा देख देख लिया करो, ठीक है। और नेक्स्ट है सर चालान कब फिल हो सकता, कब फिल हो सकता, फॉर्म फिल हो चुका है, ओल्ड बैच बैंक ओपन नहीं है थर्टी फर्स्ट तक। तो चालान पहले आपका जो है एग्जामिनेशन फॉर्म इम्पोर्टेंट है भरना, और चालान जो है आप कभी भी करवा लो उसको, पहले आपका जो है ये जो है आपका एग्जामिनेशन फॉर्म वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स देखे हैं एग्ज़ाम से दो चार दिन पहले भी वो अपना चालान जो है वहाँ पर करवाते हैं बैंक में, ठीक है। तो ऐसी कोई बात नहीं है, पहले आपका ज़रूरी है, कंपलसरी है कि आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर दो, चालान आप बाद में करवा सकते हो, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स मैंने ऐसे देखे हैं कि जिन्होंने जैसे एग्ज़ाम कल है, ठीक है, तो चार पाँच दिन पहले वो अपना जनरल नंबर बैंक में जाएंगे और वहाँ पे चालान कटवाएंगे, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले आपने अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना है, ठीक है, उसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। नेक्स्ट है सर इकतीस मार्च के बाद भी रिपेयर के फॉर्म फिल कर सकते, क्योंकि अभी तो कैफ़े सारे बंद कर दिए गए हैं। तो थर्टी फर्स्ट यहाँ पर दोस्त आपको बताना चाहूँगा कि अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन HPU की तरफ से नहीं आया है लास्ट डेट का। तो क्योंकि HPU भी बंद है, ठीक है, नोटिफिकेशन अपलोड किया था उसके बाद भी उनकी वेबसाइट भी बंद है, ठीक है। जैसा ही उन्होंने ऑप्शन वहाँ पे नोटिफिकेशन अपलोड किया था उसके बाद मैंने फटाफट से वो डेट शीट आपको बता दी थी, उसके साथ ही जो है उन्होंने वेबसाइट भी बंद कर दी थी। वेबसाइट उनकी बंद है तो कोई भी नोटिफिकेशन नहीं देख पा रहा हूँ मैं, ठीक है, उनकी वेबसाइट बंद है। तो आप तो पहले ऐसे करना कि जैसे मैंने बताया है क्रोम में जाकर आपने फॉर्म फिल करना है, ठीक है, हो जाएगा। पहले आपको ये होना चाहिए कि हमने अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना है, ठीक है। एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो जाएगा, चालान अपने फ़ोन में ही रख लेना है, प्रिंट उसका निकाल कर और बैंक वाला बाद में आप करवा लेना, ठीक है। पर ज़रूरी है कि आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर लो पहले। नेक्स्ट है सर, पेपर कट करवाना है तो कॉलेज में कट हो जाएगा? नहीं होगा, कॉलेज में कट नहीं होता। पहले अगर आप पढ़ते होते तब आप कट करवा सकते हो थे, बट अभी आपका बैच जो है पास आउट हो चुका है। जैसे 2015 वाला बैच है वो पास आउट हो चुका है तो वो भी नहीं कटवा सकते। अगर आप 2015 वाले पढ़ते होते कॉलेज में तो कटवा सकते थे, ठीक है। अभी आपका यूनिवर्सिटी में होगा कट, और कंडीशंस आप देख लेना पहले। और एक और बात कि 2015 वाले ही बैच वाले ही ये डिलीट करवा सकते हैं और कोई भी डिलीट नहीं करवा सकता है। बाकी आप HPU से कंफर्म कर सकते हो। नेक्स्ट है भाई मेरा चलान नहीं हुआ, प्लीज़ बताओ क्या करें। अरे कोई बात नहीं, चलान नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, पहले आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर लो, ठीक है। अगर वो कर लिया है तो कोई टेंशन नहीं है फिर, ठीक है। एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर लिया है तो कोई भी डरने की बात नहीं है। Next, date sheet BSc first year annual system की डेट शीट पे कुछ इन्फो प्लीज़। यार भाई यहाँ पर वेबसाइट ही बंद है तो मैं कहाँ से बताऊँगा आपको इन्फो। ये 2015 और 16 बैच की भी मैंने जैसे ही नोटिफिकेशन आया तो मैंने डाउनलोड कर लिया था, तो इसलिए जल्दी से ये मैं बता वहाँ पे बता पाया। अगर मैं भी थोड़ा लेट हो जाता इस अपडेट को देखने में तो वेबसाइट बंद थी, फिर तो आपको 31 के बाद ही पता लगना था, क्योंकि कॉलेज वगैरह सब कुछ बंद है, ठीक है। मैंने आपको बता दिया था, कॉलेज भी बंद है, यूनिवर्सिटी भी बंद है, सब कुछ बंद है। वैसे यूनिवर्सिटी में काम चल रहा होगा शायद थोड़ा बहुत, क्योंकि उन्होंने 31 तक बोला है कि कोई भी अगर आपको ऑब्जेक्शन है तो आप बता सकते हो, ठीक है। हो सकता है चल रहा हो थोड़ा बहुत वहाँ पे यूनिवर्सिटी में। तो डेट शीट आपकी अभी मुझे लगता है 31 के बाद ही आएगी, वेबसाइट उनकी बिल्कुल बंद है, ज़रा भी ओपन नहीं हो रही, ठीक है। जैसे ही आएगी मैं आपको बता दूंगा, आप टेंशन मत लिया करो, ठीक है। डेट शीट आ, डेट शीट हो, कोई भी डेट शीट हो, चाहे वो टेंटेटिव हो, रिवाइज्ड हो, फाइनल हो, कोई भी डेट शीट हो, आपको पूरी जानकारी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, शेयर कर दो, और हाँ टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। उस पर भी पीडीएफ मैं अपलोड कर देता हूँ, पहले वहाँ पर करता हूँ, बाद में यूट्यूब पर, क्योंकि यूट्यूब पर वीडियो रिकॉर्ड करने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, अपलोड होने में टाइम लग जाता है, बट वहाँ पर सीधा कॉपी पेस्ट होके हो जाता है। तो आप पहले ये कर लेना। कब तक भर सकते हैं हम एग्ज़ाम? मैंने आपको बोला है कि पहले आप अपना एग्ज़ामिनेशन फॉर्म फिल करो, वो कर दिया तो कोई टेंशन नहीं है, अपना चलान रख लो। चलान जब सिचुएशन थोड़ी कंट्रोल में आएगी, थोड़ी ठीक हो गई, तो आप बैंक में वो अपना जनरल नंबर वगैरह वहाँ से ले सकते हो, वो दे देंगे आपको फिर, ठीक है। सर आप please wonderland of Himachal Pradesh book से HP GK important question की डेली सीरीज़ करवाओ प्लीज़। अरे मैं करवा तो देता पर मेरे पास टाइम नहीं है बिल्कुल भी, और वो बुक जो है बहुत बड़ी बुक है, अगर मैं ऐसे करवाने लगूंगा तो बहुत ही लंबी <laughs> वीडियो वहाँ पे बनने लगेंगी, फिर इतना टाइम नहीं होता। वैसे अगर आप खुद पढ़ोगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा उस बुक से, ठीक है। वीडियो में ऐसे होता है कि हम जैसे मैं बताऊंगा आपको, थोड़ा टाइम मैं बोलने में लूँगा, ठीक है, थोड़ा आपको समझने में लगेगा क्या मैं बोल रहा हूँ, इतने में ही थोड़ा टाइम आपका वेस्ट हो जाएगा। अगर आप खुद पढ़ोगे तो वो आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, वो आपको अच्छे से समझ आएगा, ठीक है, और टाइम भी बचेगा, ठीक है। तो आपको खुद से ही पढ़ना है, वो बुक मैंने सजेस्ट की है, आप देख सकते हो बुक को, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। The wonderland of Himachal Pradesh दोनों लैंग्वेजेस हैं, इंग्लिश हिंदी, तो आप वहाँ से देख लेना, और टेलीग्राम चैनल पर भी लिंक मिल जाएगा। तो अगर आप खुद पढ़ोगे उस बुक को तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, बहुत बड़ी बुक है और अच्छी बुक है, ठीक है। तो ये यहाँ पर कुछ कमेंट थे दोस्तों, तो अभी इस वीडियो को देख लेना अच्छे से, और प्रीवियस वीडियो भी देख लेना, इससे पीछे वाली जो भी वीडियो है, एक वीडियो है उसको देख लेना। कल मैंने अपलोड की थी 22 मार्च 2020 को, तो वो वीडियो देख लेना। और कोरोना वायरस चला हुआ तो आप सभी अपना अपना ख्याल रखो, ठीक है, अपनी फैमिली का ख्याल रखो, कहीं बाहर मत जाओ, ठीक है। आ, अपने हाथों को बार बार साबुन से धो, ठीक है। अगर कहीं बाहर जा रहे हो तो मास्क, पहले तो यह है कि आप जाओ ही मत बाहर, ठीक है। मार्केट में मत जाओ ज़्यादा, मतलब जहाँ भीड़ वाली जगह है, कोई मार्केट है जैसे, तो वहाँ पे मत जाओ, ठीक है, क्योंकि ऐसी जगहों पर इस वायरस का ख़तरा बहुत ज़्यादा है। तो अपने आप को बचाओ, अपनी फैमिली को बचाओ, अपने दादा दादी को समझाओ कि क्या ये वायरस है, क्योंकि वो तो मानते नहीं हैं, ठीक है। वो तो सोच रहे हैं कि ऐसे ही होता है। मैंने भी देखा यहाँ पर बोलते हैं कि ऐसे ही है, कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं होता, ऐसे ही घूम रहे हैं। और ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे ही सड़कों पर घूम रहे हैं, भीड़ वाले इलाकों में जा रहे हैं, तो वो अपने आप को मुश्किल में डाल रहे हैं। वो अपने आप तो वो मुश्किल में डाल रहे हैं, बट वो दूसरों को भी मुश्किल में डाल रहे हैं। जैसे अपनी फैमिली में वापस आएंगे वो घर को, तो उनको भी वो प्रॉब्लम होगी फिर, ठीक है। तो अपनी फैमिली का ख्याल रखो, अपना ख्याल रखो, ठीक है। अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी, और वीडियो को पूरा देख लिया करो, तभी कमेंट किया करो, ठीक है। और चैनल से जुड़े रहिए, पूरी अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.